हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल Deep Accounting पर। और आज हम इस video में जानने वाले हैं एक्सेल का एक बेसिक सा formula Transpose function के बारे में। तो आइए जानते हैं Transpose Function कैसे वर्क करता है। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास एक छोटा सा टेबल है और चलिए बताते हैं इसमें Transpose Function लगाकर। इसको दो वे से हम इसको कर सकते हैं। पहला वे ये है कि आप इसको डायरेक्ट पूरा सेलेक्ट करेंगे और सबसे इजी वे यही है, डायरेक्ट सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सी से इसको कॉपी करेंगे और उसके बाद जहाँ भी आपको पेस्ट करना है, सपोज हमको यहाँ से पेस्ट करना है इस सेल से, तो यहाँ पे जाने के बाद कंट्रोल अल्ट भी दबाएंगे। Control alt V means paste special. जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं पेस्ट स्पेशल लिखा हुआ है, तो पेस्ट स्पेशल। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए Transpose लिखा हुआ है, सिंपली इसको टिक कीजिए और ओके, और देखिए हमारा रिजल्ट जो है वो कंप्लीट हो गया है। इसी चीज़ को सेम हम एक और वे से कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसको डिलीट करते हैं, फिर से हम इसको क्या करेंगे, पहले कॉपी करेंगे, कंट्रोल सी से कॉपी। हमको यहाँ से पेस्ट करना है, उसको Transpose करना है यहाँ से, तो हम इस सेल में क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे देखिए पेस्ट है, पेस्ट में सिंपली हम इसे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए आप पेस्ट स्पेशल लिखा हुआ है, हम यहाँ पे इसे क्लिक करेंगे और फिर हम वापस उसी टैब में वापस आ जाएंगे, इसमें Transpose में चेक करेंगे, उसके बाद ओके। देखिए हमारा रिजल्ट तब भी शो कर गया सेम। तो ये पहला तरीका हुआ जिसका दो वे हुआ। अब हम दूसरे तरीके की ओर चलते हैं, इसे हम वापस डिलीट करते हैं। दूसरा वे में क्या है कि हम इसमें पहले तो हम सारा को सेलेक्ट करते हैं, इस सेल को पूरा सेलेक्ट करते हैं यहाँ से यहाँ तक। उसके बाद इसमें हम फॉर्मूला लगाएंगे, इस बार equals to transpose, transpose formula लगाएंगे। इसमें पूछ रहा है एक ही आर्ग्यूमेंट है एरे, तो हमको क्या करना है, पूरा सेल सेलेक्ट करना है जहाँ से जहाँ तक हमको Transpose करना है। हमको यहाँ कहाँ से करना है, C4 से E11 तक। इसको हम ब्रैकेट बंद करेंगे और इस बार हम जो एंटर मारेंगे वो हम कंट्रोल शिफ्ट के साथ मारेंगे, कंट्रोल शिफ्ट एंटर। देखिए ये हमारा जो है रिजल्ट वो शो कर गया। ये वाला फॉर्मूला में हम दिक्कत एक ही है कि जो हमारा जो रिजल्ट आएगा वो हमको सेल जो है हमको वो पूरा एग्जैक्ट सेल लेना होगा, तभी हमको एग्जैक्ट रिजल्ट शो करेगा। That means जो जैसे कि यहाँ पे हमारा जो है कॉलम में जो है ये 1 2 3, इधर से लेफ्ट टू राइट 3 गया, तो हमको जब Transpose करेंगे तो ये टॉप टू बॉटम 3 होगा, तो हमको टॉप टू बॉटम हमको 3 ही रखना होगा। और यहाँ पे हमको है 3 3 6 2 8 है, तो हमको लेफ्ट टू राइट में हमको है जो है 8 रखना होगा। अगर हम एक बार में ये हमको अगर हम ले काउंट करके अगर सही से चलेंगे, अगर मेरा टेबल अगर सही से रहेगा तो ये हमको रिजल्ट सही शो होगा।
अदरवाइज़ अगर हम कम लेंगे या ज़्यादा लेंगे तो हमको दूसरा ऑप्शन भी है, चलिए उसको देखते हैं। सबसे पहले हम इसको क्या करते हैं, डिलीट। अच्छा एक चीज़ और, ये कंट्रोल शिफ्ट एंटर दबाने से कोई भी रेंज जो है वो एरे में चेंज हो जाता है। एरे में चेंज करने से फ़ायदा ये होता है कि बीच का कोई भी सेल उसमें डिलीट नहीं होगा। देखिए एरे में चेंज होने के बाद देखिए यहाँ पे जो ब्रैकेट या करली ब्रेसिस एक लग जाएगा, यहाँ पे करली ब्रैकेट आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो वो लग जाता है। अब इससे क्या होगा कि हम बीच का कोई भी सेल डिलीट नहीं कर सकते हैं। जैसे ही डिलीट करने जा रहे हैं हमको यहाँ पे पॉपअप दे रहा है you can not change part of an array, तो आप बीच का पार्ट आप चेंज नहीं कर सकते हैं। आपको डिलीट करना होगा, पूरा ही डिलीट करेंगे तभी होगा, नहीं तो बीच का कोई भी पार्ट आप चेंज डिलीट कुछ भी नहीं कर सकते हैं। Read write, only read, write का परमिशन आपको नहीं मिलेगा। हाँ, पूरा अगर डिलीट करना चाहो तो आप पूरा डिलीट कर सकते हैं। अब सपोज़ कीजिए आपको नहीं मालूम है कि ये डाटा कितना रॉ तक गया है, कितना कॉलम तक गया है। हम एक अंदाजे से अब इसमें काम करेंगे। हम मान लीजिए हम इतना डाटा ले लिए, अभी हमको पता है कितना है, लेकिन हम मान लीजिए अंदाजे से हम ज़्यादा ले लिए, इतना डेटा ले लिए, इतना डेटा में मेरा तो वो फिट बैठ जाएगा, हमेशा उससे ज़्यादा ही लेंगे। इक्वल्स टू Transpose function लगाएंगे, एरे, वापस हम वही चीज़ करेंगे, पूरा रेंज सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट से ब्रैकेट बंद करेंगे, उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट एंटर। अब देखिए ये हमारा जो है हमको पता चल गया, जो NA जो लिखा है इसका मतलब होता है not applicable या not available, ठीक है। तो ये हम इतना दूर तक देख लीजिए हमारा जो है वो नहीं है, डेटा इसमें नहीं था, इसीलिए हमको NA दे दिया। लेकिन हमको जो रिजल्ट है वो हमको पता चल गया इतना दूर तक है रिजल्ट। तो अब आप उसको समझने के तौर पे आप उसको हाईलाइट या कुछ भी कर सकते हैं। हमको पता चल गया कि इतना ही दूर तक में हमारा रिजल्ट है। अब हम इसको वापस क्या करेंगे, पहले डिलीट कर देते हैं। सॉरी एक रेंज छूट गया था, इसको हम वापस से जाएंगे, पहले डिलीट कर देते हैं। उसके बाद हम वापस, अब हम मेरा पास हाईलाइट है तो हमको पता चल गया कि अब मेरा जो इतना में ही हम मेरा वर्क करेगा, इतना ही मेरा एग्जैक्ट जो है टेबल है। तब हम इसमें सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद equals to transpose, transpose array, array वापस से सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट बंद, कंट्रोल शिफ्ट एंटर। देखिए हमारा रिजल्ट जो है वो आ गया। ये हो गया एक तरीका। ये तो हो गया तब जब हम ये जो मेरा रेंज है इससे हमेशा ज़्यादा लेंगे तब, और यही अच्छा भी है कि हम ज़्यादा लें और बाद में हम इसको हाईलाइट करके हम समझ जाए मेरा एग्जैक्ट टेबल क्या होगा। तो इस तरह से हम एक कर सकते हैं। अब मान लीजिए आप इससे कम ले रहे हैं रेंज, तब आपको क्या परेशानी आएगा। अब इसको हम पहले एक बार डिलीट करते हैं, यहाँ लगाते हैं। मान लीजिए हम इस बार रेंज जो है ये हम 2 इधर से लेते हैं, इधर से 4 5 तक लेते हैं। ये मतलब हमको मालूम है कि ये जो टेबल है इससे ये छोटा ही टेबल सेलेक्टेड है। अभी हम इसमें लगाते हैं Transpose एरे, वापस से हम इसे पूरे टेबल को सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट बंद, कंट्रोल शिफ्ट एंटर। अभी देखिए मेरा रिजल्ट इतना दूर तक आया, यानी हमको मालूम है कि नीचे भी एक रिजल्ट आना था और इधर से भी थर्सडे तक है, तो मतलब 3 रिजल्ट उधर भी जाना था लेफ्ट टू राइट। तो हम क्या करेंगे, पहले इसको सेलेक्ट करके हम नीचे की ओर जाते हैं। नीचे हम किए, अभी ये गड़बड़ आएगा रिजल्ट, उसको हम सही करेंगे। उसके बाद इधर 3 तक हमको जाना था तो इधर भी हम 3 जाते हैं। अभी हमको रिजल्ट सही नहीं आया। अब इसमें आपको कुछ नहीं करना है, आपको पूरा सेलेक्ट करना है, यहाँ पे एक बार बस क्लिक करना है, उसके बाद फिर से वापस कंट्रोल शिफ्ट एंटर। देखिए रिजल्ट पूरा शो कर गया। तो ये एक तरीका है Transpose Function वर्क करवाने का। आप ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप मेरी माने तो बेस्ट वही है कि जितना भी ये आपको टेबल दिखे हमेशा उससे ज़्यादा ही लीजिए, और उसके बाद वो NA दिखेगा आपको, रिजल्ट जहाँ तक दिखेगा वहाँ तक हाईलाइट कर दीजिए, उसके बाद सारा को डिलीट कीजिए और उसके बाद उसमें आप वर्क कर लीजिए। या उससे भी ईजी है, डायरेक्ट इसको कंट्रोल सी कीजिए, कंट्रोल सी से कॉपी, उसके बाद कहीं भी पेस्ट कीजिए, कंट्रोल अल्ट भी, और उसके बाद Transpose में चेक मार्क कीजिए, ओके। ये तो सबसे बेस्ट है, इसमें आपको कोई दिक्कत ही नहीं होगा, कोई आपको ध्यान में रखने का कोई ज़रूरत ही नहीं कि डेटा मेरा कितना रेंज तक जा रहा है नहीं जा रहा है, कोई मतलब नहीं है, ये ऑटोमेटिक उस हिसाब से एडजस्ट कर लेगा। Transpose Function इसी तरह वर्क करता है। जो अब इसका उल्टा भी करेंगे तो इस तरह का रिजल्ट आएगा, जैसे यहाँ पे कंट्रोल सी किए, अब इसको हमको वापस इस तरह से चाहिए रिजल्ट, तो यहाँ पे हम मान लीजिए यहाँ से हमको करना है तो कंट्रोल अल्ट भी और फिर Transpose में टिक किए, ओके। देखिए वापस हमको इस तरह से रिजल्ट मिल गया। Transpose मतलब हो गया कि वर्टिकल रिजल्ट को वो हॉरिजॉन्टल में बदलेगा और हॉरिजॉन्टल वाले को वर्टिकल में। इसी तरह से Transpose वर्क करता है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो में मैं जो भी बताया हूँ वो आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आया है तो इसको like, comment, share and subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। Thank you.